नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत न्यूजीलैंड T20 मैच आज। रांची के धुरवा स्थित जेएससीए स्टेडियम में 19 नवंबर को भारत न्यूजीलैंड के बीच होने वाले मैच को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। सुरक्षा के मद्देनजर स्टेडियम के भीतर और बाहर में 2000 अतिरिक्त फोर्स की तैनात की गई है। बता दें, डीएसपी स्तर के 10 अधिकारियों को केवल विधि व्यवस्था व यातायात व्यवस्था के संचालन के लिए तैयार किया गया है। सिटी एसपी सौरभ ने बताया कि स्टेडियम और उसके बाहर चार लेयर में सुरक्षा की व्यवस्था की गई है। इस सुरक्षा को पार करने के बाद ही कोई भी व्यक्ति मैदान तक पहुंच पाएगा। सादे लिबाज में भी पुलिसकर्मी तैनात रहेंगे। उन्हें निर्देश दिया गया है कि वे स्टेडियम के भीतर और बाहर गेट पर असामाजिक तत्वों पर निगरानी रखें। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि राज्य में मौसम सामान्य रूप से शुष्क बना रहेगा। हालांकि राज्य के मौसम में 21 नवंबर के बाद बदलाव आने की पूरी संभावना है। एक कम दबाव का क्षेत्र दक्षिण पूर्व बंगाल की खाड़ी और उत्तरी अंडमान समुद्र के ऊपर बना हुआ है। इसके चक्रवाती रूप में बदलकर पश्चिम की तरफ बढ़ने की संभावना है। इसके बाद ये चक्रवाती क्षेत्र गुरुवार को दक्षिण पश्चिम बंगाल की खाड़ी से दक्षिण आंध्र प्रदेश और उत्तरी तमिलनाडु के तट पर टकरा सकता है। इसके कारण इन दोनों राज्यों में मध्य से भारी बारिश होने की संभावना है। मिशन मोड में गांव घर तक पहुंचे आपके द्वार कार्यक्रम, हेमंत सोरेन। झारखंड सरकार की महत्वाकांक्षी योजना आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार अभियान को मिशन मोड पर गांव-गांव व घर-घर तक पहुंचाने का निर्देश सीएम हेमंत सोरेन ने दिया है। बता दें, सीएम श्री सोरेन ने राज्य के सभी डीसी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए निर्देश दिए। इसका उद्देश्य सुदूर ग्रामीणों तक सरकार की योजनाओं की जानकारी पहुंचाया जाएगा। बैठक में राज्य के सभी डीसी को संबोधित करते हुए सीएम श्री सोरेन ने कहा कि आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार अभियान को कारगर बनाए। उन्होंने कहा कि अधिकारी इस अभियान को रूटीन अभियान के रूप में न ले, यह सुनिश्चित करें कि जिस ग्राम पंचायत में कैंप लगे वहां प्रखंड विकास पदाधिकारी एवं अंचल अधिकारी की उपस्थिति अनिवार्य हो। कंबल वितरण कार्य ससमय पूरा करे सीएम हेमंत। सीएम श्री सोरेन ने सभी डीसी को निर्देशित किया कि सर्दी के मौसम के मद्देनजर सभी जिलों में कंबल वितरण कार्य ससमय हो यह सुनिश्चित कराए। उन्होंने कहा कि आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार अभियान के तहत जिस ग्राम पंचायत में कैंप लगाए वहां प्राथमिकता के साथ कंबल वितरण का कार्य भी करे। उन्होंने कहा कि सोना सोबरम योजना के तहत पात्र लाभुकों को धोती, लुंगी तथा साड़ी का वितरण सुनिश्चित कराएं।
बिहार झारखंड के रास्ते चलेगी वैष्णो देवी उत्तर भारत दर्शन ट्रेन। जम्मू में मां वैष्णो देवी के दर्शन कराने के साथ ही उत्तर प्रदेश में अयोध्या से लेकर मथुरा तक भ्रमण कराने के लिए आईआरसीटीसी वैष्णो देवी उत्तर भारत दर्शन स्पेशल ट्रेन चलाने जा रही है। बता दें, धनबाद के यात्री भी इस ट्रेन में सीट रिजर्व करा सकते हैं। ट्रेन में एसी थर्ड व स्लीपर क्लास की सुविधा दी गई है। बता दें, वैष्णो देवी उत्तर भारत दर्शन स्पेशल ट्रेन आगामी 12 दिसंबर को रांची से खुलेगी। इसमें Bokaro steel city, Dhanbad, Asansol, Chittaranjan, Jamtara, Madhupur, Jasidih, Jhajha, Kiul, Mokama, Bakhtiyarpur, Patna, Ara व बक्सर के यात्री भी स्पेशल ट्रेन में सफ़र कर सकते हैं। यह सफ़र आठ दिन व आठ रात का होगा। घर घर दस्तक अभियान रांची में 19 नवंबर को मेगा वैक्सीनेशन कैंप। रांची जिले के सभी प्रखंडों में टीका express and massive vaccination camp हर घर दस्तक कैंपेन चलेगा। शुक्रवार को सभी प्रखंडों में कोरोना टीकाकरण को लेकर मेगा कैंप आयोजित किए जाएंगे। इस दौरान कोरोना वैक्सीन की दूसरी डोज के लंबित अभ्यर्थियों को चिन्हित कर टीका लगाया जाएगा। बता दें, सभी वरीय पदाधिकारी निर्धारित प्रखंड में टीकाकरण कार्यक्रम के दौरान विभिन्न टीकाकरण केंद्र का भ्रमण करेंगे। झारखंड के सरकारी कर्मचारियों को भी मिलेगा इकतीस प्रतिशत महंगाई भत्ता। राज्य कर्मियों को केंद्र के अनुरूप एक जुलाई 2021 के प्रभाव से वेतन का इकतीस प्रतिशत की दर से महंगाई भत्ता मिलेगा। बता दें, जिन कर्मियों के लिए एक जुलाई 2016 से पुनरीक्षित वेतनमान यानी सातवां केंद्रीय वेतनमान अनुमान्य किया गया है, उन्हें इस दर से महंगाई भत्ता मिलेगा। वित्त विभाग ने इससे संबंधित संकल्प जारी कर दिया है। महंगाई भत्ता दर बढ़ाने का निर्णय 12 नवंबर की मंत्रिपरिषद की बैठक में हुआ था। जेपीएससी पीटी परीक्षा में 230 नंबर वाले छात्र पास, लेकिन दो सौ बहत्तर वाले फेल। झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा जारी सातवीं, आठवीं, नौवीं व दसवीं सिविल सेवा पीटी के रिजल्ट में गड़बड़ी का विरोध कर रहे अभ्यर्थियों ने दावा किया है कि रिजल्ट में 230 नंबर वाले पास और दो सौ बहत्तर नंबर लाने वाले फेल हो गए हैं। बता दें, आंदोलन कर रहे देवेंद्र नाथ महतो, प्रवीण चौधरी सहित अन्य अभ्यर्थियों ने मोराबादी स्थित बापू वाटिका के समक्ष सत्रह दिनों से चल रहे धरना स्थल पर इससे संबंधित दस्तावेज जारी किए हैं। झारखंड के संतावन प्रतिशत बच्चे पढ़ते हैं ट्यूशन। देश भर में ट्यूशन पढ़ने वाले बच्चों की संख्या बढ़ी है। बता दें, वर्ष 2018 से 21 के बीच ट्यूशन पढ़ने वाले बच्चे अट्ठाईस पॉइंट छः फीसदी से बढ़कर उनचालीस पॉइंट दो फीसदी हो गए। बता दें, राष्ट्रीय स्तर पर इस दौरान ट्यूशन पढ़ने वाले बच्चों की संख्या दस पॉइंट पाँच फीसदी की वृद्धि हुई। झारखंड में ट्यूशन पढ़ने वाले राष्ट्रीय औसत से अधिक तेजी से बढ़े हैं। इस दौरान झारखंड में ट्यूशन पढ़ने वाले बच्चों की संख्या तेरह पॉइंट पाँच की वृद्धि हुई है।
झारखंड में कोरोना के 25 नए केस मिले हैं, जबकि 23 मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ उनचालीस है। भारत में ग्यारह हज़ार नौ सौ उन्नीस नए केस मिले हैं, जबकि ग्यारह हज़ार दो सौ बयालीस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख पच्चीस हज़ार बारह है। गढ़वा के चालीस हज़ार स्टूडेंट को साइकिल योजना का नहीं मिल रहा लाभ। सरकारी विभाग की लापरवाही से इस साल भी गढ़वा के आठवीं कक्षा के सरकारी विद्यालय के विद्यार्थियों को साइकिल योजना का लाभ मिलने की संभावनाएँ कम हैं। इससे पहले वित्तीय साल 2020-21 के भी विद्यार्थियों को साइकिल का लाभ नहीं मिल पाया था। उल्लेखनीय है कि आठवीं कक्षा में पढ़ने वाले अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी एवं अल्पसंख्यक कोटि के विद्यार्थियों को जिला कल्याण विभाग की ओर से साइकिल का लाभ दिया जाता था। बता दें, अभी एक सप्ताह पूर्व जिला कल्याण विभाग ओर से सभी सरकारी विद्यालयों से इस साल आठवीं में पढ़ने वाले विद्यार्थियों की सूची एकत्र कर भेजी गई है। झारखंड में बच्चों की पढ़ाई के लिए उतने ही मोबाइल की ज़रूरत जितने लोग बदल लेते हैं। राज्य में जितने लोग छः महीने के अंदर मोबाइल बदल लेते हैं, उतने बच्चों को मोबाइल मिल जाए तो पढ़ाई के लिए स्मार्टफोन की समस्या ही दूर हो जाएगी। बता दें, एक सर्वे के अनुसार देश में कुल आबादी के हिसाब से 60 प्रतिशत लोगों के पास स्मार्टफोन है और उनमें से 9.5 प्रतिशत लोग हर छः महीने या इससे भी कम समय में अपने सेट को बदल लेते हैं। बता दें, झारखंड की आबादी के हिसाब से स्मार्टफोन इस्तेमाल करने वालों की संख्या 50 प्रतिशत भी माना जाए तो यहाँ लगभग डेढ़ करोड़ लोगों के पास स्मार्टफोन है। ऑनलाइन सर्वे करने वाली एजेंसी की बात को पुख्ता मानकर चले तो इसमें से चौदह लाख से अधिक लोग नए मोबाइल को छः महीने के अंदर ही बदल कर नया सेट ले आते हैं। भारत न्यूजीलैंड मैच को लेकर रांची का यातायात में बदलाव। भारत न्यूजीलैंड के बीच होने वाले टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच के लिए नए रूट को तय किया गया है। पुलिस अधीक्षक यातायात कार्यालय ने इसके लिए बाकायदा पाँच रूटों के साथ साथ सात पार्किंग स्थल भी चिन्हित किए हैं। बता दें, मैच से पूर्व व बाद में शहरी क्षेत्र को ट्रैफिक कंजेशन से बचाने के लिए चिन्हित मार्गों के विकल्प भी तैयार किए गए हैं। टी ट्वेंटी मैच देखने के लिए रांची समेत आसपास के जिलों व सटे राज्यों से भी लोग लगातार राजधानी पहुँच रहे हैं। रांची के संतानवे सौ चार डिफॉल्टर वाहनों की तैयार हुई सूची। रांची जिले में डिफॉल्टर वाहन मालिकों पर जिला परिवहन विभाग की गाज किसी भी वक्त गिर सकती है। बता दें, इस दिशा में विभाग ने सभी तैयारियाँ पूरी कर ली है। बाकायदा चार चरणों में होने वाली कार्रवाई की पूरी सूची तैयार है। जिला परिवहन कार्यालय ने जिन संतानवे सौ चार डिफॉल्टर की सूची तैयार की है, उसके पास बयालीस करोड़ इकतालीस लाख पैंतीस हज़ार छः सौ तीस रुपये बकाया है। बता दें, पहले चरण के लिए हेवी गुड्स व्हीकल मसलन ट्रक, हाईवा व dumper, medium goods vehicle, heavy passenger और मीडियम पैसेंजर कैटेगरी के संतानवे सौ चार वाहनों को चिन्हित किया गया है।
नहीं रोक सकते Bharat New Zealand cricket match, high court. Cricket प्रेमियों के लिए राहत की खबर है। बता दें, Jharkhand High court ने न्यूजीलैंड और भारत के साथ होने वाले मैच के लिए स्टेडियम को सौ प्रतिशत क्षमता के साथ खोले जाने के सरकारी आदेश पर कोई हस्तक्षेप नहीं किया है। अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि यह अंतर्राष्ट्रीय मैच है और इसे रोका नहीं जा सकता। यह झारखंड की प्रतिष्ठा से भी जुड़ा हुआ है, इसलिए अदालत मैच में किसी प्रकार कोई हस्तक्षेप नहीं करेगी। हालाँकि अदालत ने कहा कि यह मुद्दा ओपन है कि किन परिस्थितियों में झारखंड सरकार ने 100 प्रतिशत क्षमता के साथ जेएससीए स्टेडियम में मैच कराने का निर्णय लिया है। कोरोना के बाद से अब तक रांची में इकहत्तर नवजात की मौत। कोरोना की दूसरी लहर के बाद जिले में इकहत्तर नवजात की मृत्यु हुई, जिसके मौत का कोई स्पष्ट कारण नहीं मिला है। बता दें, छः माह में अभी तक 111 शिशुओं की मौत हो चुकी है। इसमें से इकहत्तर बच्चों की मृत्यु डायरिया, बुखार, निमोनिया, खासरा से नहीं हुई, बल्कि उनकी मृत्यु के कारण का जिक्र ही नहीं किया गया है। बता दें, इन बच्चों में चार सप्ताह के बच्चे से लेकर पाँच साल के बच्चे तक शामिल हैं। कॉन्फ्रेंस में भाग लेने लखनऊ रवाना होंगे डीजीपी। लखनऊ में 19 नवंबर से 21 नवंबर तक होने वाले तीन दिवसीय डीजीपी कॉन्फ्रेंस में देश की आंतरिक व बाह्य सुरक्षा पर बड़ा प्लान बनने वाला है। बता दें, डीजीपी कॉन्फ्रेंस को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित करेंगे। इस बैठक में प्रधानमंत्री के निर्देशन में विदेशी घुसपैठ को रोकने से लेकर एनजीओ को एफसीआरए के तहत मिलने वाले विदेशी फंड के दुरुपयोग को रोकने के लिए भी ठोस प्लान बनेगा। तीन दिनों तक चलने वाले इस सम्मेलन में शामिल होने के लिए डीजीपी नीरज सिन्हा गुरुवार को लखनऊ के कल्याणकारी योजनाओं को हर हाल में जरूरतमंदों तक पहुंचाए सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने राज्य के सभी उपायुक्तों को सरकार की विभिन्न जन कल्याणकारी योजनाओं को जरूरतमंदों तक हर हाल में पहुंचाने का निर्देश दिया है। राशन कार्ड, किसान क्रेडिट कार्ड, विभिन्न पेंशन योजना, जॉब कार्ड सहित विभिन्न तरह के आवेदनों का मौके पर निपटारा करने, आवेदनों की प्रतीक्षा शून्य करने के लिए पूरे राज्य में आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वारा अभियान शुरू किया गया है। धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा जयंती एवं झारखंड राज्य स्थापना दिवस समारोह पंद्रह नवंबर के अवसर पर उलिहातू से इस अभियान का शुभारंभ किया गया। बता दें, यह अभियान 45 दिनों तक चलेगा। नर्सरी से पाँच तक पढ़ाई शुरू कराए सरकार। स्वतंत्र राष्ट्रवादी पार्टी की ओर से गुरुवार को राज्य में सभी स्कूलों में नर्सरी से कक्षा पाँच तक की पढ़ाई शुरू करने और जमीन माफियाओं के विरुद्ध कार्रवाई की मांग को लेकर राजभवन के समीप धरना दिया गया। बता दें, धरना स्थल पर आयोजित सभा को संबोधित करते हुए संगठन के प्रदेश अध्यक्ष राम प्रकाश तिवारी ने कहा कि राज्य में प्राथमिक शिक्षा व्यवस्था को चौपट करने में झामुमो, राजद और कांग्रेस पार्टी समेत यूपीए सरकार की नीति दोषी है। उन्होंने सरकार से आठवीं बोर्ड परीक्षा 2022 की परीक्षा में सभी गैर मान्यता निजी स्कूल के सैकड़ों छात्रों को शामिल करने की मांग की है। फर्जी जमानतदारों पर नकेल कसने के लिए फिंगरप्रिंट होंगे सर्वर में अपलोड। राज्य में फर्जी व प्रोफेशनल जमानतदारों पर लगाम कसने की कवायद शुरू हो गई है। राज्य सरकार के गृह विभाग के सचिव राजीव अरुण एक्का इस संबंध में फैसला लिया है। बता दें, जानकारी के मुताबिक फर्जी व प्रमोशनल जमानतदारों पर लगाम के लिए एक सॉफ्टवेयर बनाया जाएगा। इस सॉफ्टवेयर में सभी जमानतदारों के फिंगरप्रिंट अपलोड करने की व्यवस्था होगी। सॉफ्टवेयर को सभी जिला व अनुमंडल के व्यवहार न्यायालयों से जोड़ा जाएगा। झारखंड सरकार के आपके अधिकार कार्यक्रम में दो दिनों में सत्तर हजार आवेदन। झारखंड में राज्य सरकार द्वारा स्थापना दिवस पर शुरू किए गए आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में दो दिनों के भीतर लगभग सत्तर हजार आवेदन आए हैं और इनमें से पंद्रह हजार आवेदन का निष्पादन भी कर दिया गया है। बता दें, झारखंड सरकार ने बृहस्पतिवार को जारी एक विज्ञप्ति में बताया कि आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम की शुरुआत भगवान बिरसा मुंडा की जन्मस्थली खूंटी स्थित उलिहातू से मुख्यमंत्री Hemant Soren ने 15 नवंबर को की थी और सिर्फ दो दिनों में लगभग सत्तर हजार लोगों के आवेदन मिले हैं, जिनमें से लगभग पंद्रह हजार मामलों का निष्पादन भी कर दिया गया है। झारखंड में 10 लाख प्रवासी कामगार दूसरे राज्यों से लौटे। मार्च 2020 से लेकर इस साल अक्टूबर तक दूसरे राज्यों से करीब 10 लाख प्रवासी कामगार झारखंड लौटे हैं और राज्य सरकार उनकी वेतन संबंधी समस्याओं तथा अन्य मुद्दों के समाधान के लिए कदम उठा रही है। इस संबंध में राज्य सरकार की ओर से एक आधिकारिक बयान में यह जानकारी दी गई है। बयान के अनुसार महामारी के कारण पिछले साल मार्च में लॉकडाउन की घोषणा के बाद दूसरे राज्यों में फंसे श्रमिकों, कामगारों को वापस लाने में राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। रांची नगर निगम क्षेत्र में अढ़ाई लाख घरों को free water connection. Jharkhand CM Hemant Soren की प्राथमिकता सभी को शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराना है। इसके तहत रांची नगर निगम क्षेत्र के अढ़ाई लाख से अधिक घरों तक फ्री में वाटर कनेक्शन मिलेगा। इससे रांची के दस लाख तीस हजार आबादी लाभान्वित होंगे। बता दें, गरीबों के लिए कोई शुल्क नहीं लगेगा। नगर विकास विभाग द्वारा अधिसूचित वाटर टैक्स के नए दर से लोगों पर अतिरिक्त बोझ नहीं पड़ेगा, बल्कि पहले की दर से भी कम राशि देनी पड़ेगी। संतालियों की संस्कृति व परंपरा लुगुबुरु में पहुंचेंगे सीएम हेमंत। झारखंड के बोकारो अंतर्गत ललपनिया स्थित संतालियों के महान तीर्थ स्थल लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगाढ़ में गुरुवार से इक्कीसवां अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन शुरू हो गया है। बता दें, मुख्य कार्यक्रम सोहराई कुनामी के दिन शुक्रवार को होगा। सुबह पूजा अर्चना होगी और दोपहर बाद मुख्य अतिथि मुख्यमंत्री Hemant Soren यहाँ मत्था टेकेंगे और मंच में दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का उद्घाटन।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।